ममशकर मैं विरेंद्र गुप्ता और बताना अवश्चक है कि आज जनपद मिर्जापुर में पहली बार किसी HDM के दोरा इस तरीके की कारवाई की गई जिससे समूचा जनपद चहक उठा है जनपद मिर्जापुर वासियों को अब ये भरोसा होने लगा है कि चल्दी ही अच्छे और युवा अधिकारी जनपद में फैले भरष्टा चार को जड़ से समाप्त कर पाने में सफल हो जाएंगे दर्सालाज मिर्जापुर में सिधनात दरी में जो परेटर निस्थल है वहाँ पर अवैद रूप से वाहन पारकिंग के नाम पर गुंडागिरी और वसूली अपने चरम पर था काफी दिनों से ये शिकायत मिल रही थी उसके बाद जैसे ही HDM को जानकारी हुई ततकाल HDM चुनार के द्वारा अपना तरीके से उसकी पुरी रिकॉर्डिंग की गई कि किस तरीके से वहाँ अवैद वसूली करता अवैद वसूली करते हैं जदी निर्धारित राशी 10 उपए की वसूली करते रंगे हाथ HDM रोशनी यादों के द्वारा छापे मारी के दौरान पकड़ा गया और इस पूरे मामले में सब को पकड़ कर ठाने पर लेया गया इस कारवाई के बाद जनपद मिर्जापुर के वासियों ने रोशनी यादों से अपेक्षा किया है कि कम सकम वो जिस छित्र में वहां तो वहां की गंदगी अच्छी तो सफाई कर पा रही है ऐसे अवैद वसूली करताओं को ठिकाने लगाने का निरंतर फिरास कर रही है उसी तरीके से सिटी मजिस्टेट को भी चाहिए कि बिंध्याचल में जितने भी दरसनार्थी आते हैं उनसे भी बाहनों के द्वारा अवैद वसूली करने की शिकायत निरंतर दरसनार्थियों के द्वारा किया जाता रहा है क्या जन्पद मिर्जापुर के सिती में पढ़ने वाले विंध्याचल मंदिर में भी इस तरीके की छापा मारी की जाएगी अगर ऐसा होता है तो वास को के साथ अवैद सिर्फ वसूली ही नहीं करते बलकि दुर्बेहवार की भी घटना प्राया सुनने को मिलती है इस तरीके से कई बार की शिकायत काली खो के स्टेंड पर भी सुनने को मिला है जो की अश्टवुजा देवी और काली खो के स्टेंड पर भी अकसर दरसनार्थ के साथ इस्टेंड वहन संचालक के साथ नोग जोग का मामला प्रकास में आता रहता है लेकिन आज मिर्जापुर में सिधनात दरी जल परपात पर अवैद रूप से पार्किंग के नाम पर वहन इस्टेंड के नाम पर अवैद वसुली करते जिस तरीके से HDM चुनार रोशनी यादों ने आठ व्यक्षियों को गिरफ्तार करके इस बात का सबूत पेस किया है कि यदि आधिकारी चाह लें तो अवैद कारवाही और अवैद गतिविदी जनपद में रत्ती भर भी चल नहीं सकता देखें ये अवैद वसुली करता है जो हाँज जोड के साथ अवैद उसे वसुली की जाती थी और इस तरीके से कोई इनको इनसे लड़ने की हिमाकत भी नहीं कर पाता था क्योंकि लोग जब घूमने के लिए निकलते हैं सेर सपाटे के लिए निकलते हैं तो वो बहुत कानून के लपड़े में नहीं पड़ते कि वहां का जो की सुल्क है वो बीस रुपए है की पचास रुपए है की तीस रुपए है फरजी तरीकी से रशीद भी इन लोगों की दोड़ा छपवा ली गई थी जो परे टक्टे वो रशीद प्राप्त करने के बाद उनको लगता था कि ये वाजब शुल्क होगा लेकिन जांच करने क पशात पता चला टी निर्धारित स्लक से बहुत बहुत